नमस्कार दोस्तों, मैं इनके प्रजापति स्वागत करता हूं आपका Quality Education के इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म पर। उम्मीद है आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे, और व्यस्त अगर नहीं हैं तो व्यस्त होने का समय आ गया है। राजस्थान राज्य अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड द्वारा लैब असिस्टेंट, भूगोल, विज्ञान और होम साइंस की सिलेबस जारी कर दिया गया है। तो हम लोग आज आपके सामने उपस्थित हुए हैं होम साइंस, भूगोल और विज्ञान की जो सिलेबस है उस पर चर्चा करने के लिए। जैसा कि सिलेबस में दिया गया है, विज्ञान में थोड़ा चेंजेस किए गए हैं। विज्ञान में अगर देखें हम लोग तो भूगोल की अपेक्षा पेपर को एक घंटा बढ़ा दिया गया है। भूगोल और होम साइंस में तीन घंटे का पेपर किया गया है और विज्ञान में चार घंटे का पेपर, दो अलग अलग पार्ट में पेपर पूछा जाएगा। कुछ प्रश्नों की संख्या बढ़ाई गई है, सिलेबस भी बढ़ाया गया है। हम लोग चूँकि बहुत समय से ये इंतज़ार कर रहे थे कि कब सिलेबस जारी हो, तो आज वह घड़ी आ गई है। तो मैं आप सभी लोगों को स्वागत करता हूं इस प्लेटफॉर्म पे। हम लोग भूगोल की चर्चा प्रारंभ करते हैं कि भूगोल में क्या सिलेबस आया है। तो उन भूगोल के उन विद्यार्थी जो बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे कि कब हमारा सिलेबस जारी और कब हम इस इस परीक्षा में को तैयारी करके बहुत अच्छे अंक लाकर इसको क्रैक कर पाएँ। तो सबसे पहले चलते हैं परीक्षा स्कीम पर कि परीक्षा स्कीम क्या है। सबसे पहले देखते हैं हम लोग परीक्षा स्कीम। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा आज दोपहर में ये सिलेबस जारी किया गया है। इसमें हम देखें तो पार्ट ए और पार्ट बी भूगोल के विद्यार्थियों के लिए विशेष देखें कि आप लोगों को जो प्रयोगशाला सहायक कॉलेज शिक्षा आयुक्तालय सीधी भर्ती 2022 हेतु परीक्षा स्कीम जारी की गई है। इसमें देखते हैं हम लोग कि भाग ए के अंदर क्या दिया गया है। तो भाग ए के अंदर राजस्थान का इतिहास, कला, संस्कृति, परंपराएं, विस्तार एवं राजस्थान का भूगोल। जैसा कि पूर्व में विज्ञान के सिलेबस में भी यही पैटर्न था जो अभी भूगोल पर लागू किया गया है। तो हमारा जो पार्ट फर्स्ट है या पार्ट ए है उसमें हम देखते हैं कि सौ अंक का है। तो ये ये मान के चले कि कम से कम 50 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। उम्मीद है कि पैटर्न के अनुसार प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा, तो हमें हमें जो पार्ट ए है उसमें करीब 50 प्रश्नों की आंसर देने पड़ेंगे। फिर उसके बाद हम देखते हैं पार्ट बी, जो भूगोल केवल और केवल भूगोल के विद्यार्थियों के लिए और केवल केवल भूगोल आपको दिया गया है। विज्ञान में देखें हम तो पीसीएम जो फिजिक्स केमिस्ट्री और बायो है, पीसीबी बायो है, उससे संबंधित प्रश्न है। परंतु भूगोल में अगर आप लोग देखें तो केवल भूगोल से संबंधित सिलेबस जारी किया गया है, जिसमें आपको 200 अंक के करीब 100 प्रश्नों का जवाब देना पड़ेगा और दोनों को दोनों का एक ही पेपर होगा जैसा कि आपको दिखाया गया है, और करीब तीन घंटे आपको इन 150 प्रश्नों के जवाब देने के लिए मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग देखते हैं कि प्रत्येक प्रश्न बहुविकल्पी ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न होंगे। आप सभी को पता है कि ये जो प्रतियोगिता परीक्षा है इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न पूछे जाते हैं। सभी प्रश्नों के अंक समान है, तो इसमें कोई अलग अलग अंक विवरण नहीं है। आगे देखते हैं, परीक्षा का न्यूनतम उत्तीर्णांक 40% निर्धारित है। इसका अर्थ यह है कि कम से कम आपको इस भर्ती में सेलेक्ट होने के लिए, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, जनरल, ओबीसी, एमबीसी, विडो, किसी भी कैटेगरी से आप हैं, तो आपको कम से कम 40% अंक प्राप्त करने पड़ेंगे। इससे कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों की नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होंगे। सीधा सा है कि इन्होंने स्पष्ट विज्ञप्ति में लिख दिया था और सिलेबस में भी ये लिख दिया है कि 40% से कम अंक वाले जो कैंडिडेट है वो इस भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, प्रत्येक प्रश्न गलत उत्तर के लिए एक बटा तीन ऋणात्मक अंकन नेगेटिव मार्किंग किया जाएगा। जैसा कि हमें पूर्व में भी पता था कि इस, इस परीक्षा में हम नेगेटिव मार्किंग का हमें सामना करना पड़ेगा, जैसा कि इन्होंने सिलेबस में दिया है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कि पार्ट ए के अंदर हमें क्या-क्या प्रश्न पूछे जाएंगे। तो राजस्थान का इतिहास, कला, संस्कृति, साहित्य, परंपरा, विरासत, जैसा कि हमें पहले पता है कि इस पार्ट के अंदर हम क्या-क्या पढ़ते हैं। तो राजस्थान के प्रमुख इतिहास के स्रोत, राजस्थान के प्रमुख प्राकृतिक सभ्यता है, राजस्थान के प्रमुख राजवंश, उनकी उपलब्धियां, मुगल राजपूत संबंध, स्थापत्य कला की प्रमुख विशेषताएं, महत्वपूर्ण किले, स्मारक संरचनाएं, राजस्थान के धार्मिक आंदोलन, लोक देवी देवताएं, राजस्थान की प्रमुख चित्रकला शैलियां, ये सभी जो टॉपिक है ये हमारे ऐप पर पूर्व में भी उपलब्ध है और आप हमारे ऐप पर जाकर इंडिविजुअली भी इस पोर्शन को देखकर खरीद सकते हैं और अपनी तैयारी जो है वो अभी से प्रारंभ कर सकते हैं। तो ये जो पार्ट है हमारे ऐप पर अवेलेबल है और जल्द ही हम लोग आपको एक अच्छी सूचना देना चाहूँगा कि जल्द ही हम लोग भूगोल से संबंधित सारे वीडियो हमारे ऐप पर अपलोड होने वाले हैं सभी, क्योंकि हम सभी सिलेबस का वेट कर रहे थे कि कौन सा टॉपिक दिया जाएगा, तो आज वो घड़ी आ गई है। हम लोग जल्द ही ऐप पर सभी वीडियो उपलब्ध करा देंगे। तो आप, आपको निश्चिंत, आप, आपको निश्चिंत होना है, आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम लोग आपके साथ हैं और आप लोगों को जो मटेरियल है बेस्ट से बेस्ट मटेरियल आपको उपलब्ध करा दिया जाएगा। इसके आगे हम देखते हैं तो भारत राजस्थान का भूगोल। देखिए, भूगोल के विद्यार्थियों के लिए सबसे बड़ा एडवांटेज यही है, विज्ञान को अगर देखें तो आपको वहाँ फर्स्ट पेपर के अंदर करंट जोड़ दिया गया है, समसामयिक मुद्दे जोड़ दिए गए हैं, फर्स्ट पेपर में साइकोलॉजी जोड़ दी गई है और उसका सिलेबस थोड़ा विस्तृत कर दिया गया है। तो विज्ञान के और प्रश्न भी बढ़ा दिए गए हैं। तो विज्ञान के विद्यार्थियों के लिए ये, क्योंकि समय सबके लिए बराबर है, उनतीस जून को परीक्षा है, लगभग अस्सी दिन बाकी हैं और उनको भी उतना ही समय मिलना है, आप लोगों को भी उतना ही समय मिलना है जो भूगोल से इस परीक्षा को देने जा रहे हैं। तो उनके सामने एक बड़ी समस्या यह है कि कुछ नए टॉपिक जोड़ दिए गए हैं। हालांकि हमारे लिए सभी नया है, परंतु हमें ज़्यादा फोकस भूगोल पे करना है। अगर हम देखें टोटल जो हमारे प्रश्न आ रहे हैं एक सौ पचास, जो तीन सौ अंकों के हैं, तो इस एक सौ पचास प्रश्नों में पार्ट ए के अंदर हम देखें तो इसके दो पार्ट किए गए हैं, जिसमें 25 प्रश्न तो राजस्थान के इतिहास, कला, संस्कृति वाले पोर्शन से पूछे जाएंगे और 25 प्रश्न जो है राजस्थान के भूगोल से पूछे जा रहे हैं। तो क्योंकि हम लोग भूगोल के विद्यार्थी रहे हैं, क्योंकि आपको इसमें फॉर्म भरते वक्त ही ये बता दिया गया है कि आपको कक्षा 12 से भूगोल उत्तीर्ण होना आवश्यक है। तो हम लोग ऐसे बहुत सारे विद्यार्थियों की भी क्वेरीज आ रही है कि सर हमने ट्वेल्थ तो नहीं की थी, हमने साइंस से हैं, परंतु हमने बीए के अंदर या बीएससी की जगह हमने बीए करके उसमें है जो भूगोल से बीए ग्रेजुएशन किया है, तो क्या हम लोग पात्र हैं? तो आयोग का इसके ऊपर कोई भी स्पष्टीकरण नहीं आया। अभी आप लोग अपात्र हैं क्योंकि इसमें स्पष्ट लिख लिखा है कि ये ट्वेल्थ बेस वैकेंसी है और कक्षा 12 के वह विद्यार्थी जिन्होंने वैकल्पिक विषय के रूप में भूगोल को चुना है और उससे उत्तीर्ण हुए कक्षा 12 के, वही विद्यार्थी इसके लिए पात्र है। आगे देखते हैं हम लोग कि इसमें पार्ट ए के अंदर अगर देखें तो कुल 50 प्रश्न आने हैं, तो 50 में से कला साहित्य संस्कृति के 25 और 25 हमारे राजस्थान के भूगोल के आ रहे हैं। तो हमारे लिए एक एडवांटेज है कि हम पार्ट ए में भी उन्हीं प्रश्नों का जवाब देंगे भूगोल के, और पार्ट बी में राजस्थान का भूगोल नहीं पूछा जा रहा है, परंतु भूगोल से ही संबंधित प्रश्न पूछे जा रहे हैं, क्योंकि हमारा एक विषय आपस में जुड़ा है, तो हम ये एडवांटेज रखते हैं। जिन विद्यार्थियों का इस विषय में अच्छा पकड़ होगी, अच्छी मजबूती होगी, वह इस इस वैकेंसी को बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे देखेंगे कि राजस्थान के भूगोल के कौन कौन से टॉपिक दिए गए हैं। राजस्थान के भूगोल की बात करें हम लोग तो स्थिति एवं विस्तार पहला टॉपिक। जैसा कि हम प्रादेशिक अध्ययन भूगोल में किसी भी प्रादेशिक अध्ययन को अध्ययन करते वक्त हम ये पढ़ते हैं कि हमें जो किसी भी प्रदेश के अध्ययन से पूर्व उसकी स्थिति और उसके विस्तार का या उसकी स्थिति या लोकेशन का ज्ञान होना जरूरी है। तो इसमें हम अक्षांश देशांतरीय स्थिति पढ़ेंगे। हालांकि हमारे इस ऐप पर हमारे साथी विश्वेंद्र जी पूर्व में ही इससे रिलेटेड वीडियोस बना रहे हैं, अपलोड हो रहे हैं, तो आप हमारा ऐप जो ज्वाइन कर सकते हैं। और जो इस वैकेंसी है, इस वैकेंसी में जो हम लोग जो आपको एक बेहतरीन कंटेंट उपलब्ध करा रहे हैं उसका लाभ उठा सकते हैं। तो उसके अलावा दूसरा टॉपिक देखें, भारत भौतिक मुख्य मुख्य भौतिक विभाग, जिसमें मरुस्थलीय प्रदेश, अरावली पर्वतीय प्रदेश, मैदानी प्रदेश, पठारी प्रदेश आदि आते हैं। नेक्स्ट आ रहा है हमारा अफवाह तंत्र, नदियों से रिलेटेड पोर्शन, जो हम राजस्थान का नदियों से रिलेटेड पोर्शन वो पढ़ेंगे। नेक्स्ट है हमारा जलवायु, नेक्स्ट है हमारा जलवायु। तो चूंकि हम एक प्रदेश का अध्ययन कर रहे हैं तो उसके सभी भौतिक तथ्यों का अध्ययन करेंगे, तो इसमें जलवायु एक महत्वपूर्ण भौतिक तथ्य आता है। तो राजस्थान की जलवायु का अध्ययन करेंगे, राजस्थान की मृदा का अध्ययन करेंगे, प्राकृतिक वनस्पति का अध्ययन करेंगे, वन एवं वन्य जीव संरक्षण, पर्यावरणीय पारिस्थितिकी मुद्दे, मरुस्थलीकरण, कृषि जलवायु प्रदेशों में प्रमुख फसलें, पशुधन, बहुउद्देशीय परियोजनाएं। अच्छा, ये जो टॉपिक है बहुउद्देशीय परियोजनाएं वाला और पर्यावरणीय पारिस्थितिकी मुद्दे, ये दोनों ही समसामयिक।
मुद्दे होते हैं, ये दोनों ही समसामयिक मुद्दे हैं। थे इसका मतलब यह है कि इनसे रिलेटेड जो प्रश्न है वो करंट जो पोर्शन है उससे पूछा जाएगा। एक आपके लिए अच्छी बात कि आपके करंट वाला पोर्शन भूगोल के विद्यार्थियों के लिए पार्ट एम ए से एम ए नहीं जोड़ा गया, जबकि विज्ञान के विद्यार्थियों को वो पढ़ना आवश्यक है। तो हम लोग ये देखेंगे कि हमारे सामने जो ये दो टॉपिक है, एक तो है पर्यावरणीय पारिस्थितिकी मुद्दे और दूसरा है बहुउद्देशीय परियोजना। ये दोनों ही समसामयिक या हम कहेंगे आर्थिक समीक्षा जो इस वर्ष की है या इसके पिछले वर्ष की जो आर्थिक समीक्षा है उसका भी अध्ययन हमारे ऐप पर और YouTube चैनल पर हमारे दिया गया है, तो आप वहां जाकर उसको देख सकते हैं। सारे पार्ट डाले गए हैं। तो उसमें जो पर्यावरणीय मुद्दे और बहुउद्देशीय परियोजना है इससे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाएंगे और संभवतः आर्थिक समीक्षा में से ही पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं सिंचाई परियोजना है, ये भी फिर करंट का टॉपिक आ रहा है, ये भी उसी में से पूछते हैं। जल संरक्षण, परिवहन व खनिज संपदा, ये तो ये मुख्य सोलह टॉपिक आपको पार्ट ए में भूगोल के पढ़ने हैं। अब चलते हैं हम पार्ट बी की तरफ। पार्ट बी में हम देखें तो अगर आप पूरे सिलेबस को एक साथ देखेंगे तो करीब छियासठ टॉपिक आपको दिए गए हैं, करीब छियासठ टॉपिक। और अगर ये हम देखें कि ये सिलेबस कहाँ से उठाया गया है, क्योंकि ये ट्वेल्थ बेस वैकेंसी है तो कक्षा 11 प्लस कक्षा 12 की जो अभी एनसीईआरटी पुस्तकें हैं, कक्षा 11 व कक्षा 12 की जो अभी एनसीईआरटी की जो पुस्तकें हैं अध्ययनरत है, विद्यार्थी अध्ययनरत है कक्षा 12 व 11 में, उनकी अभी एक एनसीईआरटी की पुस्तक चलती है, भूगोल की दो पुस्तकें चलती है, उन्हीं का सिलेबस यहाँ पर दिया गया है, जैसा कि विज्ञान में भी है। तो हम देखेंगे कि कुल छियासठ टॉपिक है, तो इन पूरे छियासठ टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे एक साथ कि कौन कौन से टॉपिक को आपको किस तरीके से अध्ययन करना है और कौन कौन से टॉपिक आपसे पूछे जा रहे हैं। क्योंकि अभी हम हम सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं, किसी टॉपिक को डिस्कस नहीं कर रहे हैं, तो हम सिलेबस को डिस्कस करते हैं। देखते हैं हम लोग कि भूगोल एक संकलित विषय के रूप में भूगोल की शाखाएं, भौतिक भूगोल का महत्व। कक्षा 11 की पुस्तक जो भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत जो हमारी पुस्तक चलती है एनसीईआरटी में, उसी का पहला टॉपिक आपको सामने दिया गया है, भूगोल एक संकलित विषय के रूप में। जैसा कि हम भूगोल के विद्यार्थी जानते हैं कि भूगोल को हम दो पार्ट में पार्ट में डिवाइड करके पढ़ते हैं, भौतिक भूगोल और मानव भूगोल। तो भूगोल को जो अगर हम बात करें कि इस टॉपिक में हमें क्या पढ़ना है, तो इस टॉपिक में हमें जो भूगोल की शुरुआत हुई है या भूगोल जो विषय के रूप में स्थापित हुआ, तो किन किन लोगों ने भूगोल के बारे में, जैसे हम भूगोल के पितामह की बात करें तो इरेटोस्थनीज का नाम लिया जाता है, भूगोल के पिता हिकेटियस। तो इस प्रकार से जो हमारे जितने भी राइटर्स हैं, भौगोलिक चिंतक रहे चिंत चिंतक रहे हैं, उनके बारे में उन्होंने किस प्रकार से भूगोल का अध्ययन प्रारंभ किया, भूगोल को एक विषय के रूप में स्थापित किया। हम्बोल्ट, टिटल, कार्ल मार्क्स, बहुत सारे जो लोग हैं वो उन सभी का योगदान रहा है इसमें, तो उसको हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट जो है हमारा पृथ्वी की उत्पत्ति विकास, अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक है। जैसे कि हम पूर्व में चर्चा इस बारे में कर रहे थे कि ये जो टॉपिक है पृथ्वी की उत्पत्ति एवं विकास, इसमें किस लेवल के प्रश्न पूछे जाएंगे। अगर अपन बात करें पुस्तक की, तो पुस्तक का जो लेवल है वो चूंकि कक्षा 11 में पहली बार विद्यार्थी जो है इस पुस्तक को एक विषय के रूप में पढ़ता है, तो वहाँ जो टॉपिक दिया गया है उसको इतना डीप नहीं दिया गया है। तो चूँकि ये एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है, पृथ्वी की जो उत्पत्ति है और वो विकास है, तो पृथ्वी की उत्पत्ति संबंधी संकल्पनाएं जितनी भी है, हम्बोल्ट की, कांट की, ब्रह्मांड से की उत्पत्ति संबंधी संकल्पनाएं जो हैं, भूगर्भिक समय सारणी जिसको हम बोलते हैं या भौगोलिक समय सारणी जो हम बोलते हैं, वो हम पढ़ेंगे कि पृथ्वी की उत्पत्ति से लेकर वर्तमान तक कौन कौन से काल रहे, कौन कौन से एरा रहे, युग रहे, इन सभी का अध्ययन हम इसमें करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग पृथ्वी की आंतरिक संरचना। अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक वापस आया है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना। शुरुआत से इस टॉपिक को विद्यार्थियों में बड़ी रुचि रही है कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना किस प्रकार की होती है। तो जो कक्षा 11 की किताब है उसमें बहुत अच्छा दिया गया है, बहुत अच्छे डायग्राम से समझाया गया है और हम उसी का अध्ययन आगे हमारे वीडियो कोर्सेज के अंदर करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग महासागर और महाद्वीप की उत्पत्ति, महाद्वीपों का वितरण। इसमें जो एक बड़ा महत्वपूर्ण सिद्धांत है भूगोल के, जो जो कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांतों में से बहुत महत्वपूर्ण सिद्धांत है वेगनर का सिद्धांत, महाद्वीपों और महासागर की उत्पत्ति संबंधी, जो पेंजिया और जो हम चर्चा करते हैं इस पूरे सिद्धांत की, उसका अध्ययन हम इस टॉपिक में करेंगे। उसके अलावा हम लोग प्लेट विवर्तनिकी आदि टॉपिक भी इसी में कवर करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं शैलों के प्रकार। तीन प्रकार की शैलें, आग्नेय, अवसादी और कायांतरित चट्टानें हैं। और भी इन इनका फॉर्मेशन किस प्रकार से हुआ है, ये इनका निर्माण कैसे हुआ है, वितरण कहाँ कहाँ पाया जाता है, शुरुआत की चट्टानें कौन सी है, उसके बाद क्या बनी है, इनसे कौन से स्थलाकृतियों का निर्माण होता है, ये सभी हम इस इस टॉपिक में कवर करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं भू आकृतिक प्रक्रियाएं। <clears throat> भू आकृतिक प्रक्रियाओं से तात्पर्य यह है कि हमारे <clears throat> जो भौगोलिक अध्ययन में हम पढ़ते हैं कि जो जल, वायु, हिमानी, समुद्री लहरें, पवनें जो हैं, जो लगातार आकृतियों में परिवर्तन करती रहती है। जैसा कि डेविस और पेंग दो हमारे महत्वपूर्ण भूगोलवेत्ता है, उन्होंने इसके बारे में एक विस्तृत चर्चा की है, उस चर्चा को हम पढ़ेंगे। हालांकि कक्षा 11 की किताब में इन सिद्धांतों के बारे में नहीं लिखा, परंतु हम लोग फिर भी इस सिद्धांतों को पढ़ेंगे, क्योंकि परीक्षा हो सकता है कि ट्वेल्थ लेवल की है, बेस हो सकता है कि इन्होंने सिलेबस जो उठाया है वो कक्षा 11 और 12 की पुस्तकों में से उठाया है, परंतु सवालों पर कोई लगाम नहीं। अगर इन्होंने ये टॉपिक डाल दिया भू आकृतिक प्रक्रियाएं, तो हम ये क्लेम नहीं कर सकते कि सर कक्षा 11 की पुस्तक में से ही केवल प्रश्न पूछे जाएंगे या कक्षा 12 की ही पुस्तक में से पूछे जाएंगे। ये क्लेम नहीं किया जा सकता, ये तय नहीं किया जा सकता, क्योंकि उसने टॉपिक डाला तो उससे रिलेटेड जितना भी तथ्य है, उससे रिलेटेड जितना भी विवरण है वो हमें पढ़ना आवश्यक है। आगे देखते हैं हम लोग स्थल रूप है उनका विकास, इसी को लैंड फॉर्मेशन हम देखेंगे कि इसमें कौन कौन से स्थल रूप बनते हैं इन भू आकृतिक प्रक्रियाओं के द्वारा।
ठीक है, और उनसे कौन कौन से स्थल रूपों का विकास हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग <clears throat> वो जो पोर्शन था वो भौतिक भूगोल का, ये जो पार्ट है हमारा ये भौतिक भूगोल का पोर्शन है और भौतिक भूगोल का हम स्थल मंडल इसमें पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं हम लोग? स्थल मंडल। तो हम क्योंकि भौतिक भूगोल को हम चार पार्टों में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला स्थल मंडल हो गया, दूसरा हो गया जल मंडल या हम कहें वायुमंडल, वायुमंडल, तीसरा हो गया जलमंडल, और इनके अतिरिक्त इन तीनों का सम्मिलित रूप जिसको हम जैवमंडल के नाम से जानते हैं। तो हम देखें तो ये भौतिक भूगोल का जो पूरा पोर्शन है हम चार भागों में डिवाइड करके इसको पढ़ते हैं। सबसे पहला स्थल मंडल हो गया, दूसरा वायुमंडल हो गया, तीसरा जलमंडल हो गया, चौथा जैवमंडल हो गया। तो स्थल मंडल के जो सात टॉपिक है आपको दिखाए गए हैं, बताए गए हैं, तो हम इनका अध्ययन आगे करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग जो दूसरा पोर्शन है हमारा वायुमंडल। तो वायुमंडल के अंदर हम सबसे पहले वायुमंडल की संगठन और संरचना, कि वायुमंडल संगठन का अर्थ है कि वायुमंडल किन किन गैसों के सम्मिलित रूप से बना है, कौन कौन सी गैसों का कितना कितना भाग हमारे वायुमंडल के अंदर पाया जाता है। संरचना में हम वायुमंडल की संरचना पढ़ेंगे, वायुमंडल का एक्सपोजर या हम कहें वायुमंडल का फैलाव कितना है हमारे, जैसे कि हम शुरुआत से जो सा, सामाजिक विज्ञान है उसमें पढ़ते हैं सम क्षोभ मंडल, समताप मंडल, आगे जो पोर्शन पढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग सूर्य ताप एवं ऊष्मा संतुलन एवं तापमान का वितरण। ये भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है सूर्य ताप, और क्योंकि हमारे पृथ्वी के ऊपर जितनी भी ऊर्जा है या हम कहें कि पृथ्वी की जितनी भी प्रक्रियाएं हैं वो सूर्य ताप के द्वारा संभव, आइसोलेशन के द्वारा संभव होती है, इसलिए हम इस टॉपिक को भी इसमें पढ़ेंगे। ऊष्मा संतुलन, ऊष्मा बजट जो हम कहते हैं वो पढ़ेंगे। तापमान का वितरण कि विश्व में, विश्व का जो तापमान है वो कितने कितने पोर्शन में कहाँ कहाँ का औसत कितना है, किस तरफ कहाँ ज़्यादा है कम है, सारे। नेक्स्ट देखते हैं हम वायुदाब एवं वायुमंडलीय परिसंचरण। बहुत अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक है जीके की दृष्टि से भी और इस परीक्षा की दृष्टि से भी। क्यों टॉप महत्वपूर्ण है? क्योंकि जब आप वायुमंडल पढ़ने जाएंगे तो वायुमंडल से जितनी भी प्रक्रियाएं संपन्न होती वायुमंडल में वो वायुदाब और वायु परिसंचरण के एक सामंजस्य से स्थापित होती है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग वायुमंडल में जल वाष्पीकरण संघनन, ये भी एक अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक है, वर्षण के प्रकार इत्यादि। आगे देखते हैं हम विश्व की जलवायु वर्गीकरण, कोपेन, हरित गृह प्रभाव, भूमंडलीय ऊष्मन, जलवायु परिवर्तन। फिर ये करंट का टॉपिक आ गया आपके समसामयिक मुद्दों से, जलवायु परिवर्तन से संबंधित टॉपिक। तो इसमें विश्व में जलवायु परिवर्तन से संबंधित जितने भी सम्मेलन या जितने भी मीटिंग्स होती है उससे रिलेटेड हम मुद्दे इसमें पढ़ेंगे। नेक्स्ट इसमें देखते हैं भूमंडलीय भूमंडलीय और ये ये दोनों ही जो टॉपिक है हरित गृह प्रभाव और भूमंडलीकरण, ये भी अभी इन दिनों बहुत चर्चा में भी है और ये अत्यंत महत्वपूर्ण भी है इस परीक्षा की दृष्टि से और जीके की दृष्टि से। विश्व की जलवायु वर्गीकरण, विश्व का जो जलवायु है इसमें स्पष्ट दिखा दिया गया है कि कोपेन का जलवायु वर्गीकरण आपको पढ़ना है। हालांकि इसमें थानवेट महोदय का भी जलवायु वर्गीकरण आता है, परंतु क्योंकि यहाँ आप क्लेम कर सकते हैं कि इन्होंने कोपेन लिखा है, इसका मतलब आपको कोपेन का जलवायु वर्गीकरण पढ़ना है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग जलीय चक्र व अंतः समुद्री उच्चावच। ये हमारा जलमंडल वाला पार्ट आ गया है, ये हमारा जलमंडल वाला पार्ट आ गया है भौतिक भूगोल में जो जलमंडल हम पढ़ते हैं। तो सबसे पहले है जलीय चक्र अंतः समुद्री उच्चावच। जलीय चक्र का अर्थ है जो हमारे जल का एक चक्र होता है, वर्षा, वाष्पीकरण और उसके बाद जो अनेक प्रक्रियाएं होती है उसके बाद माध्यम से जो जो जलीय चक्र बनता है वो जलीय चक्र हम इसमें पढ़ेंगे। अंतः समुद्री उच्चावच, समुद्रों के अंदर जो समुद्र की नित्तल होती है उसमें जो उच्चावच पाए जाते हैं, समुद्री ढाल, समुद्री मग्न ढाल, इस प्रकार के जो टॉपिक है वो हम इसमें कवर करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं हम तापमान लवणता का वितरण, महासागरीय तरंगे, ज्वार भाटा व धाराएं। अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक है ये, ज्वार भाटा और धाराएं। बहुत सारे कंपटीशन एग्जाम में लगातार भूगोल के इस पार्ट में से प्रश्न पूछे जाते रहे हैं, तो उनकी चर्चा भी हम लोग करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं जैव मंडलीय पारिस्थितिक तंत्र, बायोम, जैव भू, भू रासायनिक चक्र, कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन एवं खनिज चक्र पारिस्थितिकी संतुलन, ये भी अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो इसके आगे हम देखते हैं जैव विविधता एवं जैव संरक्षण। ये फिर से हमारा जो टॉपिक है करंट से संबंधित टॉपिक है, तो इसका आप जो अध्ययन है वो करंट की पुस्तकों में जो जैव विविधता से रिलेटेड प्रश्न आते रहते हैं, या हम कहें कि जो टॉपिक हमें दिए जाते हैं उनका अध्ययन हम करेंगे। आगे देखते हैं हम लोग भारत की स्थिति आकार में पड़ोसी। अब हम क्योंकि हमने पहले पार्ट के अंदर भौतिक भूगोल पढ़ा है, तो जो कक्षा 11 की दूसरी पुस्तक है, एक तो भौतिक भूगोल की, दूसरी है भारत का भूगोल, तो उसका पोर्शन इसमें जोड़ा गया है। तो देखते हैं इसमें कौन कौन से टॉपिक है हमारे। देखते हैं सबसे पहला है भारत की स्थिति आकार में पड़ोसी दौर। फिर से हम कहेंगे जब भी हम प्रादेशिक अध्ययन करते हैं किसी भी क्षेत्र का, प्रदेश का, तो हम उसकी स्थिति, आकार व उसकी लोकेशन का पता करते हैं। नेक्स्ट है भू आकृति खंड, तो फिजी फिजियोग्राफिक डिवीजन जिसको हम कहें भौतिक प्रदेश, जैसा कि हम राजस्थान में भी करते हैं, तो भारत के जो भौतिक प्रदेश है, उत्तर का हिमालय वाला पार्ट है, मध्य का गंगा और सिंधु का मैदान है, पश्चिम में जो रेगिस्तानी भाग है थार का रेगिस्तान है, दक्षिण में पठारी भाग है, इसके अलावा हमारे पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, द्वीप समूह, ये जो हमारे हमने जो भारत को एक भौतिक प्रदेशों में डिवाइड कर रखा है उसका अध्ययन करेंगे। और इन भौतिक प्रदेशों को भी हमने कई भागों में बांट रखा है, उसका अध्ययन भी हम इस टॉपिक में भारत के भौतिक भूखंड में करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं जल संभर संकल्पना, हिमालय भारत प्रायद्वीप भारत के अपवाह तंत्र। तो ये अपवाह से रिलेटेड या नदियों से रिलेटेड पार्ट आ गया है हमारा। तो इसमें हम भारत की जितने भी अपवाह तंत्र हैं, जैसे कि हम मेजर अगर भारत के अपवाह तंत्र को डिवाइड करते हैं तो दो भागों में डिवाइड करते हैं।
अरब सागरीय और बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र। तो इसमें हम अपवाह तंत्र से रिलेटेड सारी जो नदियां हैं हमारे भारत की, प्रायद्वीपीय भारत की नदियां, हिमालय से निकलने वाली नदियां हैं, अंत्य प्रवाह वाली नदियां हैं, उन सभी नदियों का अध्ययन हम करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग टॉपिक नंबर 20, मानसूनी जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक, क्रियाविधि, आरंभ, विच्छेद, निर्वर्तन, ऋतु लय, वर्षा वितरण एवं परिवर्तित जलवायु, परिवर्तिता, जलवायु प्रकार, कोपेन, मानसून व भारत की आर्थिक जीवन। इसमें जो टॉपिक है अगर आप देखें तो सबसे बड़ा टॉपिक जो आएगा वो आएगा मानसून, भारत का मानसून। तो हम कहें कि भारत की जलवायु का और भारत के मानसून का अध्ययन हम इसके अंतर्गत करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं वनों के प्रकार वितरण। तो हमारे भारत की जो फॉरेस्ट वाला एरिया है उसके प्रकार, कितने प्रकार के वन हमारे पास पाए जाते हैं, वर्गीकृत है, वर्गीकृत श्रेणियां जो है हमारी, सुरक्षित वन, वो सारी वनों का हम अध्ययन इसमें करेंगे। ये फिर भारत की जो आर्थिक समीक्षा आती है, हमारी आर्थिक समीक्षा जो आती है, ये हम कहें वन रिपोर्ट जो आती है उसमें से इसका अध्ययन करेंगे, क्योंकि ये ऐसे टॉपिक हैं जो ज्वलंत मुद्दे होते हैं, तो लगातार समसामयिक घटनाओं में से इनके प्रश्न पूछे जाते हैं। नेक्स्ट जो आ रहा हमारा मृदा का वर्गीकरण, ICAR द्वारा जो वर्गीकरण किया गया है, एंटीसोल, एल्पीसोल, बहुत प्रकार की मृदाएं जो हमारे 7-8 प्रकार की मृदाएं हैं उनका अध्ययन हम, क्योंकि इसमें स्पष्ट लिख दिया गया है कि ICAR, तो इसका जो हम पढ़ेंगे या मृदा के बारे में जो अध्ययन करेंगे इसके तहत करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं आपदाएं, अर्थ वर्गीकरण, भारत के प्राकृतिक आपदाएं, आपदा प्रबंधन। ये फिर से करंट का टॉपिक है, तो आपको इसका अध्ययन भी करंट से ही करना है, क्योंकि पेपर बनाने वाला ये ध्यान रखता है किसी भी टॉपिक को कि उससे रिलेटेड कोई ज्वलंत मुद्दा अभी इस समय चर्चा में है क्या। तो सीधी सी बात, अगर चर्चा में होता है तो जो पेपर सेटर होता है वो उन्हीं टॉपिक्स को उठाता है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, अगली अगर स्लाइड पर चले हम लोग देखेंगे, हाँ, केवल क्या हमें भौतिक भूगोल और मानव भूगोल ही पढ़ना है? नहीं, हमें प्रायोगिक भूगोल भी पढ़ना है। क्या पढ़ना है? प्रायोगिक भूगोल। तो आप कई लोगों के मन में ये प्रश्न आएगा कि सर आज तक तो किसी भी कंपटीशन एग्जाम में फर्स्ट ग्रेड के Geography के एग्जाम को छोड़कर अगर बात करें तो किसी भी कंपटीशन एग्जाम में प्रायोगिक भूगोल के प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं। भूगोल पूछ सकता है, वो राजस्थान का भूगोल पूछ सकता है, वर्ल्ड का भूगोल पूछ सकता है, भारत का भूगोल पूछ सकता है। तो इसमें ये क्यों दिया गया है? तो आप लोगों को ये जानकारी दे दूं कि आप जो LAB Assistant बनने वाले हैं, कॉलेज शिक्षा निदेशालय के अंतर्गत आएंगे तो किसी न किसी कॉलेज के अंदर आपको नियुक्ति प्रदान की जाएगी। तो ये तय मानिए कि आपको किसी न किसी लैब का इंचार्ज बनाया जाएगा भूगोल की। तो अगर आप प्रायोगिक संबंधी जो प्रक्रियाएं हैं या प्रायोगिक संबंधी जो टॉपिक हैं या हम कहें प्रायोगिक संबंधी उपकरण जो है उनके बारे में अगर जानकारी नहीं रखेंगे तो आप लैब के इंचार्ज किस प्रकार से बनेंगे। तो आपको उसकी जानकारी होनी चाहिए और ये टॉपिक जुड़ना भी आवश्यक था। क्यों था? क्योंकि जो भूगोल के विद्यार्थी ऐसे भी हैं, बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे भी हैं जिन्होंने प्रायोगिक को अभी तक छुआ नहीं है। वो शायद हो सकता है ग्रेजुएट भी हो गए हों भूगोल में, हो सकता है एमए भी हो गए हो, परंतु अभी तक उन्होंने प्रैक्टिकल वाले पोर्शन को छुआ नहीं। क्यों? क्योंकि कभी जरूरत ही नहीं पड़ी, हम ऐसे ही पास हो जाते हैं प्रैक्टिकल में, या हमने ऐसे ही टाइम पास में पास कर लिया। तो ये ये अब आपको पता चलेगा कि आपने अगर भूगोल के प्रायोगिक को कक्षा ग्यारह और बारह में ही अध्ययन कर लिया होता तो आपको ये टॉपिक बहुत आसानी से, बहुत अच्छी तरीके से समझ में आए थे। हालांकि इसकी आप चिंता नहीं लेकर, हम लोग आपके लिए उपलब्ध हैं। हम लोग इस टॉपिक को बहुत अच्छे से, जितना अच्छा कंटेंट प्रस्तुत हो सकता है उससे भी अच्छा कंटेंट प्रस्तुत करके हम आपको उपलब्ध कराएंगे हमारी वीडियो कोर्स के माध्यम से। तो ये मान के चलिए कि ये वाला पोर्शन आपके सिलेक्शन का रामबाण है, क्योंकि आज भी ये तय है कि अगर 10 विद्यार्थी भूगोल का कोई कंपटीशन एग्जाम देने जाते हैं तो उसमें से चार या पांच विद्यार्थियों को ही प्रायोगिक की नॉलेज होती है, चार पांच को नहीं होती है। तो ये मानिए कि अगर ये पोर्शन आपका अच्छा है या आपने अच्छा कर लिया तो आपका जो सिलेक्शन का क्राइटेरिया है या सिलेक्शन की जो उम्मीद है या संभावनाएं जो है बढ़ जाएगी। तो हम प्रायोगिक भूगोल में देखते हैं कौन कौन से टॉपिक दिए गए हैं। कक्षा ग्यारह की पुस्तक के प्रायोगिक का टॉपिक हमें ये दिया गया है। सबसे पहला है मानचित्र, प्रकार मापनी, साधारण रेखीय मापनी, दूरी मापन, दिशा निर्धारण, सांकेतिक चिन्हों का प्रयोग। अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक है। सबसे पहला आ रहा है हमारा मानचित्र। मानचित्र क्यों दिया गया है? क्योंकि हमें पता है कि भूगोल के अध्ययन का मानचित्र एक अभिन्न अंग है। बिना मानचित्रों के भूगोल के अध्ययन को अपूर्ण माना जाता है। तो इसलिए जो हमारा सबसे पहला टॉपिक दिया गया है वो यही है, मानचित्र के प्रकार। कितने प्रकार के मानचित्र होते हैं, मात्रात्मक मानचित्र कैसे होते हैं, गुणात्मक मानचित्र कैसे होते हैं, ठीक है। इस प्रकार के जो मानचित्र के बहुत सारे प्रकार हैं वो हम लोग इसमें पढ़ेंगे। फिर देखते हैं मापनी, स्केल। ये ऐसा टॉपिक है जो किसी भी भूगोल के विद्यार्थी जो प्रैक्टिकल के अध्ययन कर रहा है तो उसको ये आना, स्केल आना बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि भूगोल में जो सर्वे वाला पोर्शन होता है, या हम कहें कि भूगोल का जो प्रैक्टिकल एक्सपोजर है वो इस पे टिका हुआ है, मापनी पे। अगर आपको स्केल आती है तो आप प्रायोगिक भूगोल में बहुत अच्छा कार्य कर सकते हैं। अगला देखते हैं साधारण रेखीय मापनी, ग्राफिकल स्केल, जो हम संभवतः सभी कक्षा ग्यारह बारह के विद्यार्थियों को पढ़ाते हैं और पढ़ते आए हैं, तो उसके बारे में आपको पूछा जाएगा। नेक्स्ट है दूरी मापन। इसी स्केल में आपको किस प्रकार से रेखात्मक स्केल से प्रदर्शक भिन्न में किस प्रकार से प्रदर्शक भिन्न से आप जो है रेखीय मापन में किस ग्राफिकल स्केल में किस प्रकार से दूरियों को माप सकते हैं या दूरियों को बदल सकते हैं, तो उसका अध्ययन हम इसमें करेंगे। दूरी मापन मतलब स्केल का ही पोर्शन है। दिशा निर्धारण सांकेतिक चिन्हों का प्रयोग, जो हमारे रूढ़ चिन्ह होते हैं उनका प्रयोग किसी प्रकार के बहुत सारे हमारे भूगोल में हम बेंचमार्क्स या रूढ़ चिन्हों का प्रयोग करते हैं, उनका हम इसमें पढ़ेंगे कि किस किस प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है अक्षांश देशांतर, अर्थ समय निर्धारण, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। जीके की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है और भूगोल की अध्ययन की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि आपको ये बेसिक है, ये भूगोल का बेसिक है। अगर आपको अक्षांश देशांतरों के बारे में नहीं पता, अगर आपको नहीं पता कि अक्षांश देशांतर रेखाएं क्या होती है, अगर आपको नहीं पता कि अक्षांश देशांतर रेखाओं से किसी भी देश की या किसी भी जगह की स्थिति कैसे ज्ञात की जाती है, विश्व का समय किस प्रकार से निर्धारित है, हमारी तिथियां किस प्रकार से निर्धारित होती है, हम देखते हैं कि अलग अलग देशों में अलग अलग समय चलता है, कौन सा मानक समय कहाँ से ज्ञात किया जाता है, ये सभी टॉपिक या सभी जो प्रश्न है उनका जो आंसर है वो इसी टॉपिक में छुपा हुआ है। तो हम लोग इस इस टॉपिक का बहुत अच्छे से अध्ययन करेंगे और भूगोल के अध्ययन की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक है ये, और बहुत सारी कंपटीशन एग्जाम में इससे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं मानचित्र प्रक्षेप प्रकार निर्माण विशेषताएं। एक प्रमाणिक अक्षांश शंक्वाकार एवं समक्षेत्र बेलनाकार प्रक्षेप। तो देखिए इसमें फिर इन्होंने क्या किया है, थोड़ा सा डिवाइडेशन करके दे दिया है, बिल्कुल स्पष्ट करके दे दे दिया है कि एक प्रमाणिक अक्षांश शंक्वाकार है, समक्षेत्र बेलना पर बेलनाकार प्रक्षेप का ही आपको अध्ययन करना है। मानचित्र प्रक्षेप, अगर हम भूगोल के विद्यार्थी तो हमें पता पता है कि मानचित्र प्रक्षेप क्या होती हैं, फिर भी हम लोग देख लेते हैं प्रोजेक्शंस क्या होते हैं। तो अक्षांश देशांतर की रेखाओं का जो जाल होता है उसको हम जब किसी समतल कागज पर उकेरते हैं या बनाते हैं या प्रोजेक्ट करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, तो वो प्रक्षेप कहलाता है। और प्रक्षेप का अध्ययन क्यों आवश्यक है? क्योंकि मानचित्रों का निर्माण किसी न किसी प्रक्षेप पर ही किया जाता है, किसी न किसी प्रक्षेप पर किया जाता है, इसीलिए प्रक्षेपों का अध्ययन भी अत्यंत महत्वपूर्ण माना गया है। नेक्स्ट देखते हैं स्थलाकृतिक मानचित्र का अध्ययन, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है क्योंकि हमारे भारतीय सर्वेक्षण विभाग द्वारा भारत और उसके पड़ोसी देशों के स्थलाकृतिक पत्रक बनाए जाते हैं। स्थलाकृतिक पत्रक अगर हम भूगोल के विद्यार्थी हैं तो हम जानते हैं कि वह ऐसे मानचित्र होते हैं जिसमें सभी सूचनाओं को समेकित करके दिया जाता है और कई मापनियों पे बनते हैं। तो इसमें इन्होंने स्पष्ट लिखा है कि कहाँ से कितने मापनी का, तो एक अनुपात पचास हजार या एक अनुपात बीस हजार पैमाने पर भारतीय सर्वेक्षण विभाग द्वारा प्रकाशित मानचित्र समोच्च, ये जो मानचित्र है इनका अध्ययन हमें करना है। इसी में नेक्स्ट जो है वो है समोच्च रेखाएं अनुप्रस्थ काट, जो प्रोफाइल है वो पढ़नी है हमें। स्थलाकृतियों की पहचान, ढाल, पहाड़ी, घाटी, जलप्रपात, भृगु, अधिवास, वितरण। तो हम जो कंटूर्स पढ़ते हैं, समोच्च रेखाएं जो पढ़ते हैं, कंटूर जो हम पढ़ते हैं, वो इसमें दिया गया है, इस टॉपिक में डाला गया, अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसको आपको प्रैक्टिकली हम समझाएंगे अलग अलग ग्राफिक्स के माध्यम से। नेक्स्ट हम देखते हैं।
वायवीय फोटोग्राफ प्रकार, ज्यामितीय ऊर्ध्वाधर व वायु फोटोचित्र। भूगोल का जो एडवांस वर्जन है या हम कहें भूगोल का जो नवीनतम पार्ट है या नवीनतम भूगोल जो है उससे रिलेटेड प्रश्न पूछे गए हैं। वायु फोटोग्राफ जो अलग अलग हम अलग अलग स्टेशनों के माध्यम से, कैमरों के, ड्रोन, हम हम उपग्रहों के माध्यम से जो वायु फोटोग्राफ, जीपीएस जो हम प्रयोग करते हैं उनके बारे में अध्ययन हम करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं उपग्रह बिंब, सुदूर संवेदन आंकड़ों का अर्जन, अवस्थाएं, प्लेटफॉर्म संवेदक, सुदूर संवेदक आंकड़े, फोटोग्राफिक डिजिटल उपग्रह उपग्रह बिंबों से भौतिक एवं सांस्कृतिक लक्षणों की पहचान। बहुत छोटा टॉपिक है, इसमें आपको देखने में ऐसा लग रहा है कि बहुत टिपिकल लैंग्वेज का प्रयोग किया गया है, परंतु ये मान के चलिए ये बहुत ही संक्षिप्त टॉपिक है। इसके जो पॉइंट्स हैं वो भी बहुत संक्षिप्त है, प्रश्न जो बनते हैं वो भी बहुत संक्षिप्त बनते हैं। तो हमारी जो टेस्ट सीरीज होगी जो हम भूगोल के लिए स्पेशली आयोजित करेंगे, टेस्ट सीरीज जो होगी, पेड जो टेस्ट सीरीज होगी, उसमें आपको इन प्रश्नों के जवाब या उस टॉपिक के जवाब, हालांकि हम वीडियो कोर्स में इनका विस्तृत चर्चा करेंगे, विस्तृत अध्ययन करवाएंगे आपको, परंतु फिर भी टेस्ट सीरीज के माध्यम से इन प्रश्नों का आप आंसर आसानी से तोड़ निकाल सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं मौसम उपकरण का उपयोग, तापमापी, आर्द्र शुष्क बल्ब तापमापी, वायु दिशा सूचक यंत्र, वर्षा मापक यंत्र आदि। मौसम चार्ट का प्रयोग, वायुदाब, हवा, वर्षा वितरण। देखिए आप जिस जिस भूगोल की प्रयोगशाला के इंचार्ज बनेंगे तो आपको वहाँ बहुत प्रकार के जलवायु से संबंधित या हम कहें भूगोल से संबंधित, सर्वे से संबंधित उपकरणों के बारे में जानना पड़ेगा, उन उनको प्रयोग करवाना पड़ेगा विद्यार्थियों को, जो ग्रेजुएशन वाले विद्यार्थी होंगे कॉलेजों में। तो ये सभी जो ये जो सभी उपकरण लिखे गए हैं, ये सभी उपकरण आपको आपके लैब में उपलब्ध मिलेंगे। फिर भी हम लोग आपको इसका अध्ययन करवाएंगे क्योंकि जानकारी होनी चाहिए कि कौन सा उपकरण किस प्रकार का है, किस प्रकार से कार्य करता है आदि। नेक्स्ट देखते हैं हम मौसम चार्ट का प्रयोग, वायुदाब, हवा, वर्षा वितरण का वर्णन। मतलब हम लोग जो वेदर रिपोर्ट्स होती है या मौसम चार्ट होते हैं या मौसम मानचित्र होते हैं, उनको किस प्रकार से पढ़ें, उसमें वर्षा का वितरण किस प्रकार से पढ़ा जाता है, तापमान का वितरण किस प्रकार से पढ़ा जाता है, इसका अध्ययन इस टॉपिक में करेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं मानव भूगोल परिभाषा, प्रकृति विशेषता एवं महत्व। ये जो पार्ट है ये कक्षा बारह से रिलेटेड है। कक्षा ट्वेल्थ की N C E R T की जो पुस्तक है उस पुस्तक में से लिया गया है। मानव भूगोल जो हमारी पुस्तक चलती है कक्षा बारह में, प्रथम पुस्तक जो है पार्ट ए वाली, मानव भूगोल परिभाषा प्रकृति विशेष क्षेत्र। जैसा कि हमने अभी पहले चर्चा की कि भूगोल को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, मेजर दो पार्ट में। सबसे पहला भौतिक भूगोल जो कि कक्षा ग्यारह की पुस्तक में अभी हमने कुछ कुछ पॉइंट्स में चर्चा की। दूसरा हम करते हैं मानव भूगोल। तो ये जो पार्ट है ये उसी से रिलेटेड है। देखते हैं मानव भूगोल में क्या पढ़ना है, परिभाषाएं पढ़नी है। अलग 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 भूगोलवेताओं ने मानव भूगोल को अलग अलग दृष्टि से देखा है, उनको परिभाषित किया है, उन परिभाषाओं का अध्ययन हमें करना है। प्रकृति विशेष क्षेत्र, मानव भूगोल कौन कौन से विषयों से संबंधित है या हम किन किन विषयों को अपने अंदर समायोजित किया हुआ है मानव भूगोल ने, उसके बारे में अध्ययन करेंगे। फिर महत्व, उसका महत्व क्या है वो भी पढ़ेंगे। नेक्स्ट देखते हैं विश्व की जनजातियां, एस्किमो, बुशमैन, गोंड, भील जनजातियों का वितरण, आर्थिक एवं सांस्कृतिक विशेषताएं। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, जीके की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है और और हमारे इस विद्या इस इस भर्ती की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि विश्व की जो जनजातियां हैं, प्रमुख जनजातियां हैं, जो देखिए यहाँ जनजातियों की बात की गई है तो विश्व की जो प्रमुख जनजातियां हैं जो एक्सट्रीम कंडीशन के जलवायु में निवास करती हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। एस्किमो के बारे में पढ़ेंगे, सभी को पता है ध्रुवीय जनजाति है। बुशमैन के बारे में पढ़ेंगे जो विश्वस्तरीय की जनजाति है। गोंड, भील जो हमारे भारत में पाई जाती है, उन जनजातियों के अध्ययन हम करेंगे। तो महत्वपूर्ण है चारों और बहुत सारे प्रश्न लगातार अलग अलग प्रकार के भर्तियों में, एग्जामिनेशन में इनके बारे में पूछे जा सकते हैं। तो एग्जाम की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक है। अगला देखते हैं हम लोग जनसंख्या का वितरण, घनत्व प्रभावित करने वाले कारक। क्योंकि हम भूगोल में जनसंख्या का अब जन, जनसंख्या का वितरण पढ़ते ही हैं, तो मानव भूगोल पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले मानव का अध्ययन भी करेंगे। तो हम देखते हैं कि जनसंख्या का वितरण, कि विश्व की या भारत की जनसंख्या किस प्रकार से कितनी किस क्षेत्र में पाई जाती है, घनत्व भारत में कित, कितना घनत्व है, विश्व के अनेक देशों में कितना घनत्व है, अधिक घनत्व वाले देश कौन कौन से हैं, कम घनत्व वाले देश कौन कौन से हैं, इन सब का अध्ययन हम करेंगे। फिर देखते हैं हम लोग जनसंख्या वृद्धि कारक, कारण, समस्याएं एवं समाधान, जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत माल्थस का, और और दो चार वैज्ञानिक और हैं उन्होंने इसके बारे में चर्चा की, वो भी हम इसी में पढ़ेंगे। तो हम लोग देखते हैं कि जनसंख्या वृद्धि कारण, समस्याएं एवं समाधान, इसका अध्ययन भी हम करेंगे, क्योंकि हम जनसंख्या का अध्ययन कर रहे हैं तो जनसंख्या के सभी पक्षों का अध्ययन करना आवश्यक होता है। तो केवल वितरण का अध्ययन करने से कुछ नहीं होगा, घनत्व का अध्ययन भी करना पड़ेगा, लिंगानुपात का अध्ययन भी हमें करना पड़ेगा, और जनसंख्या वृद्धि का अध्ययन भी करना पड़ेगा, उसके कारण, समस्याएं, उन सभी का अध्ययन करना पड़ेगा। फिर आगे देखते हैं जनसंख्या का संरचना, आयु वर्ग, लिंगानुपात, ग्रामीण नगरीय जनसंख्या, इसका अध्ययन भी हमें करना पड़ेगा। बहुत छोटा टॉपिक है परंतु अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें डेटा डेटा अधिक होते हैं और डेटा जहाँ होते हैं वहाँ प्रश्न बहुत सारे बन सकते हैं, इसलिए इसका अध्ययन भी हम करेंगे। आगे देखते हैं हम लोग मानव भूगोल का ही अगला पार्ट जो आता है वो है प्रवास, संकल्पना, पक्ष एवं समस्याएं। प्रवास जो है मानव जबकि एक स्थान से किसी दूसरे स्थान पर आ, किसी भी कार्य से या किसी भी कारण से विस्थापित होता है या गति करता है तो उसको हम प्रवास के अंतर्गत लेते हैं। प्रकार प्रवास के दो तीन चार प्रकार जो भी हैं हम पढ़ेंगे, आप्रवास, उपप्रवास, उत्प्रवास, इस प्रकार के जो टॉपिक है वो हम लोग इस इसमें अध्ययन करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं मानव विकास संकल्पना। ये जो है ये एच डी आई, जो विश्व की एच डी आई रिपोर्ट होती है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, उससे रिलेटेड टॉपिक है। तो मानव विकास की संकल्पना किस वैज्ञानिक या किन के द्वारा दी गई और उसके बारे में कौन कौन से उसके भाग हैं, या एस डी I की जो सूची निकलती है वो कौन निकालता है, भारत की उसमें क्या रैंकिंग है, विश्व में प्रथम कौन है, विश्व में आखिरी कौन कौन आते, कौन कौन से देश आते हैं और भारत का उसमें क्या योगदान है या किन किन पक्षों को ध्यान में रखकर इसको बनाया जाता है, इन सभी का अध्ययन हम इसके अंतर्गत करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं अधिवास, ग्रामीण नगरीय अधिवास प्रकार, प्रतिरूप और समस्याएं। बहुत अच्छा टॉपिक है अधिवास, ग्रामीण नगरीय अधिवास हम पढ़ते हैं। ग्रामीणों के अधिवास अलग प्रकार के और शहरी अधिवास अलग प्रकार के, उन दोनों ही अधिवासों को हम पढ़ते हैं और उनके प्रतिरूप और उन समस्याओं को हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट देखते हैं कच्ची बस्ती समस्याएं और समाधान। तो विश्व की अलग अलग, भारत के अंदर बहुत प्रकार की कच्ची बस्तियां हैं। तो विश्व की जो सबसे बड़ी कच्ची बस्ती मुंबई की धारावी बस्ती है, उसका अध्ययन भी हम इसमें करेंगे। हालांकि इसमें स्पष्टली दिया नहीं गया है, परंतु क्योंकि इस टॉपिक के अंदर जो विश्व की महत्वपूर्ण कच्ची बस्तियां हैं या बड़ी बस्तियां हैं, उसमें भारत की कौन सी कच्ची बस्ती है उसका अध्ययन हम करेंगे। वहाँ की समस्याएं क्या है, वहाँ के समाधान क्या है, कच्ची बस्ती क्यों बनती है, या इन सभी टॉपिकों का हम अध्ययन करेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं प्राथमिक व्यवसाय। ये भी मानव भूगोल का ही पार्ट है, व्यवसाय, क्योंकि ये मानव से रिलेटेड है। अब देखते हैं प्राथमिक व्यवसाय में क्या क्या है। परिचय, कृषि, खनन, आखेट, पशुपालन, मत्स्य, आदिम संग्रहण। मतलब प्राथमिक व्यवसाय वे व्यवसाय जो मानव प्रकृति से जुड़कर करता है, तो सबसे पहले उसमें कृषि आती है, फिर खनन, फिर आखेट, पशुपालन, मतलब ये आदिम संग्रहण, ये सभी टॉपिक उसके पार्ट हैं। प्राथमिक व्यवसाय का अध्ययन करेंगे, बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत अच्छा टॉपिक है और इनके ऊपर शायद जहाँ तक मुझे याद है कक्षा ग्यारह की पुस्तक में अलग से पूरे एक एक पाठ दिए हुए हैं कृषि से रिलेटेड। विश्व की जितनी भी प्रकार की कृषियाँ हैं उन सभी का अध्ययन इसमें पढ़ कर रहे हैं हम लोग। भारत की कितनी प्रकार की कृषियाँ उन सभी का अध्ययन कर रहे हैं। किस कृषि को किस नाम से जाना जाता है, कौन कौन से विश्व के कौन कौन से पार्ट में कौन कौन सी कृषियाँ की जा रही है, उन सभी का अध्ययन हम करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं द्वितीयक व्यवसाय, उद्योगों के कारक, औद्योगिक अवस्थिति कारक, कृषि आधारित उद्योग, विनिर्माण उद्योग इत्यादि। तो उद्योगों द्वितीयक व्यवसाय का अध्ययन भी हम इसके अंतर्गत करेंगे। फिर आ रहा है हमारा तृतीयक व्यवसाय, फिर चतुर्थक और फिर पंचम। सेवाओं से रिलेटेड व्यवसाय जो होते हैं वो तृतीयक व्यवसाय कहलाते हैं, फिर चतुर्थक और पंचम व्यवसाय। तो व्यवसायों का समस्त अध्ययन हम इसके अंतर्गत करेंगे। तो चाहे प्राथमिक व्यवसाय लें, चाहे द्वितीयक लें, चाहे तृतीयक लें। इसके अतिरिक्त प्राथमिक व्यवसाय विश्व के विश्व में उसका वितरण कहाँ कहाँ है, द्वितीयक व्यवसाय में विश्व का वितरण कहाँ कहाँ है, तृतीयक या चतुर्थक व्यवसायों में विश्व का वितरण कहाँ कहाँ है, इन सभी का अध्ययन हम इस टॉपिक के अंतर्गत करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं भूतल परिवहन, प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सड़कें व रेल मार्ग। तो हम जो परिवहन से रिलेटेड टॉपिक है, अब इन्होंने जो टॉपिक ये अगर हम देखें कि क्या इसमें हमें राजस्थान भारत का अध्ययन भी करना है, तो बिल्कुल करना है, क्योंकि टॉपिक ऐसा ही है कि इसमें अगर आप पुस्तक देखेंगे कक्षा ग्यारह की, बारह की, तो उसमें पाएंगे कि केवल विश्व की सड़कों और रेल मार्गों के बारे में दिया गया है।
तो ये तय है कि विश्व की सड़कों और रेल मार्गों में भारत भी आता है। तो भारत के, क्योंकि अब इसके अगले पार्ट में हम भारत के परिवहन के बारे में बात करेंगे, तो हमें तीनों राजस्थान, विश्व और भारत तीनों के जो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सड़कें हैं, प्रमुख रेल मार्ग हैं, उनका अध्ययन हम करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं जल परिवहन। परिवहन का पोर्शन आ रहा है तो परिवहन भूतल परिवहन हो गया है, तो नेक्स्ट जो है हमारा जल परिवहन। प्रमुख अंतकर एवं महासागरीय जलमार्ग, बंदरगाह, स्वेज, पनामा नहर, जलमार्ग इत्यादि। देखिए ये दोनों ही करंट से रिलेटेड आते हैं टॉपिक, इनसे बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं और रेगुलर प्रश्न पूछे जाते हैं। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है ये जल परिवहन का। आगे देखते हैं वायु परिवहन, विश्व के प्रमुख वायु मार्ग एवं हवाई अड्डे। बहुत छोटा टॉपिक है, केवल आपको जो विश्व के अत्यंत व्यस्तम हवाई अड्डे हैं उनका अध्ययन करना है, अत्यंत महत्वपूर्ण हवाई अड्डे हैं विश्व के महत्वपूर्ण देशों के, उनका अध्ययन हमें करना है। नेक्स्ट देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं भारत की भूमिका। बहुत अच्छा टॉपिक है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में, आर्थिक समीक्षा से जुड़ा हुआ टॉपिक है। तो इसका जो प्रश्न पूछा जाता है वो अधिकांशतः आर्थिक समीक्षा में से ही पूछा जाता है, भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से रिलेटेड। फिर अगला जो टॉपिक आ रहा है वो है आधुनिक जनसंचार के उपकरण, उपग्रह, इंटरनेट और मोबाइल इत्यादि। तो इनका अध्ययन भी हम इसके अंतर्गत करेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं पर्यावरणीय समस्याएं, प्रदूषण, अम्ल वर्षा, हरित गृह प्रभाव। देखिए उस इससे पहले भी आया है और अभी भी आया है। इससे पहले भी हरित गृह प्रभाव और भूमंडलीय ऊष्मन को हम पढ़ रहे थे, इसके अंदर भी हम जो है हरित गृह प्रभाव, ओजोन परत या पर्यावरणीय समस्याएं, ये मैं फिर आपको बता दूं, ये भी करंट या समसामयिक मुद्दों से जुड़ा हुआ टॉपिक है। तो ये भी तय है कि ये भी करंट में से पूछा जाएगा। अगले अगले देखते हैं वैश्विक पर्यावरण सम्मेलन। अभी तक जितने भी पर्यावरण सम्मेलन हुए हैं उनके बारे में जानकारी, कौन से सम्मेलन में क्या मुद्दे रखे गए हैं उनके बारे में जानकारी, किस सम्मेलन में कौन कौन सी मांगे रखी गई थी, क्या मानी गई, क्या वो सम्मेलन सक्सेस हुए नहीं हुए, विश्व के जो महत्वपूर्ण सम्मेलन है बार बार उनके बारे में चर्चा, जैसे कोपेन सम्मेलन की बात करें हम लोग, या हम बात करें पृथ्वी सम्मेलन टू, इनकी बात करें, तो ये सारे ही सम्मेलनों को इसमें पढ़ना है और अत्यंत महत्वपूर्ण सम्मेलनों को पढ़कर हमें जो प्रश्न जो आएंगे उनका जवाब देना है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग संसाधन संकल्पना, वर्गीकरण, संरक्षण एवं पोषणीय विकास। संसाधन और रिसोर्सों के बारे में पढ़ना है, संसाधन की संकल्पना क्या है, किसने संसाधन को क्या बताया है, वर्गीकरण कितने प्रकार के संसाधन होते हैं, संरक्षण व पोषणीय विकास। संरक्षण क्योंकि संसाधन सीमित है, लगातार उनका विदोहन या हम कहें दोहन हो रहा है, तो उसका संरक्षण और सतत पोषणीय विकास मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट, आगे आने वाली पीढ़ियों को भी उनका उपयोग करने दिया जाए, हम इस प्रकार से उसका उपयोग करें कि लंबे समय तक वो चल सके, तो इसका जो है संसाधन में अध्ययन करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं अजैविक संसाधन।
भू, जल, खनिज, लोहा, अयस्क, तांबा, एल्यूमिनियम और अभ्रक। देखिए इसमें स्पेशली दिया गया है लोहा, अयस्क, तांबा, एल्यूमिनियम और अभ्रक। तो ये जो पांच दिए गए हैं संसाधन, उनका हमें खनिज संसाधन जो दिए गए हैं उनका हमें विस्तृत अध्ययन विश्व की दृष्टि से करना है। किसकी दृष्टि से? विश्व की दृष्टि से करना है, क्योंकि भारत के भूगोल का आगे पार्ट आएगा। आगे देखते हैं हम लोग ऊर्जा संसाधन, परंपरागत कोयला, पेट्रोलियम, जल विद्युत, ये फिर आ गए। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है कोयला, पेट्रोलियम, जल विद्युत, क्योंकि आप लोगों को पता है अभी कोयला भी सुर्खियों में और पेट्रोलियम भी सुर्खियों में। हालांकि जल विद्युत इतना सुर्खियों में नहीं है, परंतु महत्वपूर्ण है, क्योंकि जल विद्युत से रिलेटेड जितनी भी योजनाएं चल रही है या जो हम कहें परियोजनाएं चल रही है उनके बारे में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं गैर परंपरागत आणविक ऊर्जा, जैविक ऊर्जा, पवन व सौर ऊर्जा, इनसे रिलेटेड भी बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं, बनते आए हैं। तो हम लोग देखेंगे आणविक ऊर्जा से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं, जैविक ऊर्जा से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं और सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं। भारत की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, राजस्थान की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। तो जहां जहां जो जो परियोजनाएं दी गई है उन सभी की हम लिस्ट बनाकर इसका अध्ययन करेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं कृषि के प्रकार। अब ये देखिए, हमने अभी पढ़ा प्राथमिक व्यवसाय के अंदर, भौतिक भूगोल के प्राथमिक व्यवसाय के अंदर हम विश्व की जो कृषि है उसका अध्ययन करेंगे, परंतु अलग से इसमें ये टॉपिक दिया गया है निर्वहन कृषि, व्यापारिक कृषि, आर्द्र शुष्क गहन कृषि, विस्तारित कृषि, जैविक औद्यानिक कृषि, तो इसका अध्ययन भी हम करेंगे। इसके अलावा कुछ फसलें हैं, विश्व की कुछ महत्वपूर्ण फसलें हैं, गेहूं, चावल, कपास, गन्ना, चाय आदि का वितरण। वितरण मतलब किस किस देश में कहाँ कहाँ कितना वितरण हो रहा है और उत्पादन। तो हम आर्थिक समीक्षा में से इस टॉपिक का अध्ययन करेंगे, क्योंकि हमें जो टॉपिक या प्रश्न पूछा जाएगा वो लेटेस्ट जो उत्पादन है उससे रिलेटेड पूछा जाएगा, तो लेटेस्ट जो आर्थिक समीक्षा है उसमें से इसका उत्पादन का अध्ययन हम करेंगे। नेक्स्ट जो है हमारा वो है भारत के औद्योगिक विकास, प्रमुख लोहा इस्पात उद्योग, एल्यूमिनियम, सीमेंट, सूती वस्त्र, चीनी, इंजीनियर। देखिए इसमें स्पष्ट लिख दिया गया है भारत के औद्योगिक विकास, मतलब इनका जो टॉपिक है, ये सारे जो टॉपिक है ये भारत की दृष्टि से ही हमें अध्ययन करने हैं। जैसा कि लोहा, इस्पात, एल्यूमिनियम पूर्व में भी आ गया, पांच जो टॉपिक दिए गए हैं, तो सीमेंट, सूती वस्त्र, चीनी, इंजीनियरिंग उद्योग जो है ये हमें भारत की दृष्टि से जो सातों आठ टॉपिक है ये हम भारत की दृष्टि से इसका अध्ययन करेंगे। आ, आगे देखते हैं क्षेत्रीय नियोजन, प्रादेशिक अनुसंधान, मरु विकास कार्यक्रम, जनजातीय कार्यक्रम। ये फिर करंट का टॉपिक आ गया, मरु विकास कार्यक्रम, जनजातीय कार्यक्रम। तो ये जो कार्यक्रम चल रहे हैं इनके तहत कौन कौन सी संस्थाएं हैं, कौन कौन सा कार्य कर रही है, कहाँ इनके जो मुख्यालय वो बने हुए हैं, किस क्षेत्र में काम करिए, इन सभी का अध्ययन हम लोग करेंगे। आगे देखते हैं विकास एवं नियोजन, गरीबी उन्मूलन, रोजगार कार्यक्रम, मनरेगा की भूमिका व प्रभाव। सौ प्रतिशत प्रश्न पूछे जाएंगे, मनरेगा से पूछे जाएंगे, रोजगार कार्यक्रमों से पूछे जाएंगे, गरीबी उन्मूलन। तो ये फिर वही टॉपिक हम अगर देखें इकोनॉमिक Geography का पार्ट माना जाता है ये, और ये है आर्थिक समीक्षा के टॉपिक। तो इन तीनों ही टॉपिकों का अध्ययन हम आर्थिक समीक्षा की दृष्टि से करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग पोषणीय विकास परंपरागत एवं आधुनिक दृष्टिकोण। पोषणीय विकास जो है, जो विचारधारा है, उसका जो आधुनिक और परंपरागत दृष्टि से जो वर्गीकरण है वो हम लोग पढ़ेंगे। नेक्स्ट देखते हैं ग्रामीण विकास, डेयरी एवं कुटीर उद्योग, ये फिर आ गया। इसको ये इसका अर्थ ये है कि हम ग्रामीण क्षेत्रों में डेयरी और जो कुटीर उद्योग है उससे रिलेटेड कितनी संस्थाएं काम कर रही है, कौन कौन सी योजनाएं चल रही है, सरकार इन पर क्या कार्य कर रही है, या कोई योजना नहीं लॉन्च हुई तो उनका अध्ययन भी हम भारत की दृष्टि से करना है, क्योंकि हम भारत के भूगोल के दूसरे पार्ट में चल रहे हैं। आगे देखते हैं प्रमुख उद्योग सूती वस्त्र व सीमेंट उद्योग। ये भारत की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, राजस्थान की दृष्टि से महत्वपूर्ण है और विश्व की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो सूती वस्त्र और सीमेंट उद्योग चौकी उसमें नहीं दिया गया तो यहाँ दिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं खनिज, संगमरमर, तांबा, जस्ता, चांदा, चांदी, टंगस्टन, जिप्सम और पेट्रोलियम। ये जो टॉपिक है ये भी अत्यंत महत्वपूर्ण है क्योंकि खनिजों से रिलेटेड टॉपिक जो है वो जीके में बहुत बड़ी मात्रा में पूछे जाते हैं। अगला देखते हैं प्रमुख सिंचाई परियोजनाएं। तो भारत में या राजस्थान की बात करें हम लोग तो चंबल, इंदिरा गांधी और माही परियोजना जो राजस्थान की परियोजना है उनके बारे में अध्ययन करेंगे। ये आप ध्यान रखें कि ये आपको विश्व के भी अध्ययन करने हैं, भारत के भी करने हैं और राजस्थान के भी करने हैं। खनिज का तो ये तय कर लें आप कि आपको तीनों, विश्व का, भारत का और राजस्थान का, तीनों का अध्ययन करना है, क्योंकि पार्ट ए में आपको राजस्थान के बारे में पूछा जाएगा, पार्ट बी में आपको विश्व और भारत के बारे में पूछा जा रहा है। तो ये तय है कि इन टॉपिकों को जब आप बनाएं या इसका अध्ययन करें किसी भी माध्यम से, तो तीनों का कंपैरेटिव अध्ययन जरूरी है और ये आ भी रहा है हमारे टॉपिक में। नेक्स्ट देखते हैं, जो हम लास्ट में पहुंच चुके हैं हमारे सिलेबस के आखिरी पन्ने पे, तो हमारे जो छियासठ टॉपिक है वो आपके सामने है और ये फिर से ट्वेल्थ में जो प्रायोगिक का जो पोर्शन है वो हमसे पूछा जा रहा है, प्रायोगिक भूगोल का पोर्शन जो है। तो मानचित्रों के प्रकार, मानचित्रों की परिभाषाएं हमने उसमें पढ़ी थी। यहाँ मानचित्रों का अर्थ, अर्थ, महत्व, वर्गीकरण व मानचित्रांकन, थीमेटिक विषय मानचित्र, बिंदु, वर्णमात्री, समरेखा मानचित्र जो है उनका अध्ययन हम करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं आंकड़ों का निरूपण, आरेखों की रचना। तो हम भूगोल के अंदर जो स्टैटिक्स का प्रयोग करते हैं या सांख्यिकी का प्रयोग करते हैं उससे रिलेटेड टॉपिक ये आ चुका है। आंकड़ों का निरूपण, आरेखों की रचना, आरेख किस प्रकार से बनाए जाते हैं, कौन कौन से आरेख दे रखे हैं, दंड आरेख दे रखा है, चक्र आरेख दे रखा है जिसको रिंग डायग्राम भी कहते हैं, फिर प्रवाह आरेख दे रखा है, तो यातायात प्रवाह आरेख या मानारेख जो हम होते हैं उनका अध्ययन करेंगे। फिर नेक्स्ट जो टॉपिक है भौगोलिक सूचना तंत्र, कक्षा बारह का जो प्रायोगिक पोर्शन है उसमें से ये तीन ही टॉपिक लिए गए हैं। हालांकि बहुत विस्तृत सिलेबस है कक्षा बारह के प्रायोगिक विषय का भी, परंतु विद्यार्थियों की उपयोगिता की दृष्टि से इन्होंने तीन ही टॉपिक लिए हैं। ये हमारे लिए अच्छी बात भी है क्योंकि प्रायोगिक पोर्शन लगभग सभी लोगों के लिए एक समस्या रहता है। आगे देखते हैं, भौगोलिक सूचना तंत्र देखेंगे, परिचय व अनुप्रयोग, जो जीआईएस है उसके बारे में हम। तो ये हमारा, हम लोगों ने जो सिलेबस देखा है इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि प्रत्येक टॉपिक पर हम एक विस्तृत वीडियो लेके आएंगे, तो हम आप हमारे जो, जो हमारी क्लास है उसको ज्वाइन भी कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे विद्यार्थियों के कुछ महत्वपूर्ण सवालों का। आज से पहले, आज दोपहर से पहले जिस किसी विद्यार्थी ने इसका फॉर्म भरा है या फॉर्म भरने की इच्छा रखता है या भरने वाला है, क्योंकि तेईस तारीख इसकी लास्ट डेट है, तेईस अप्रैल इसकी लास्ट डेट है, तो मैं सभी से आग्रह करूंगा जिन लोगों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है, और आप यदि कक्षा बारह से उत्तीर्ण हैं भूगोल विषय से, तो आवश्यक रूप से फॉर्म भरें और तैयारी भी करें, क्योंकि इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है कि लैब असिस्टेंट भूगोल, विज्ञान में तो आती रही है, लैब असिस्टेंट भूगोल में आपको एक मौका मिल रहा है, बहुत अच्छी जॉब है, एल एट की जॉब है। अगर अपन आ, हम बात करें राजस्थान की पे मैट्रिक्स की, जो तनख्वाह बनती है, वेतन जो बनता है पे मैट्रिक्स के माध्यम से, उसमें एल एट बहुत अच्छी जॉब है, आपको करीब तीस हज़ार प्रति माह फिक्स होते ही मिल जाएंगे। तो ऐसा नहीं है कि ये बहुत छोटी जॉब है या निचले स्तर की बहुत अच्छी, फिर आपकी पोस्टिंग भी किसी ना किसी कॉलेज में हो रही है। विज्ञान की अगर देखें तो विज्ञान में पांच पार्ट अलग अलग है, किसी लैब में भी है, वहाँ स्कूलों में भी है, कॉलेज में भी है, कृषि अनुसंधान में भी है, एफएसएल में भी है, परंतु हमारे भूगोल में आपको एक एक महाविद्यालय का हिस्सा बनने का मौका मिल रहा है, तो आप अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण जॉब मिल रही है आपको। तो अभी आपने अगर फॉर्म नहीं भरा है तो ऐसा कुछ नहीं है, बहुत समय पड़ा है, अस्सी दिन है आपके पास। तो आप ये बिल्कुल तय माने कि आप अगर आज से अभी से अध्ययन प्रारंभ करें तो बिल्कुल आप इन एक सौ अट्ठाईस पोस्टों में से एक पोस्ट आपके लिए निकाल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं कि विद्यार्थियों के महत्वपूर्ण प्रश्न क्या क्या है। तो आज दोपहर से पहले अगर बात करें हम लोग तो विद्यार्थियों का सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न था कि सर पढ़े क्या। तो अब ये प्रश्न है कि पढ़े कैसे, क्योंकि इसका समाधान तो आपको मिल चुका है, सिलेबस आ चुका है। हम लोग डिस्क्रिप्शन में भी आपको एक पीडीएफ उपलब्ध करा देंगे सिलेबस की, तो आप लोग वहां से इसको डाउनलोड करके अपने पास प्रिंट निकाल कर रख सकते हैं। तो सबसे बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न जो था कि सर क्या पढ़े, वो तो आ चुका है। अब जो प्रश्न बन रहा है वो कैसे पढ़े। तो जो हमारे जो महत्वपूर्ण प्रश्न जो विद्यार्थी है उसमें सबसे पहला प्रश्न अगर देखें हम लोग, कौन कौन परीक्षा दे सकता है, तो सीनियर सेकेंडरी कक्षा बारह से उत्तीर्ण विद्यार्थी जिसने वैकल्पिक विषय के रूप में भूगोल का चयन किया हो या भूगोल उसके राह हो, वो उसका फॉर्म सबमिट कर सकता है। तो तेईस अप्रैल से पूर्व जो विद्यार्थी अभी सोच रहे हैं कि कल करेंगे परसों करेंगे, वो तुरंत जाएं और तुरंत इसका फॉर्म सबमिट करके तैयारी में जुट जाएं, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे भी हैं जो कई महीनों से इसकी तैयारी में लगे हुए हैं, जनरल टॉपिक पढ़ रहे हैं, कक्षा ग्यारह बारह की पुस्तकों का अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है। तो ये तय मानिए कि आप लोग इसको क्रैक कर सकते हैं बिल्कुल, और हम लोग आपका बिल्कुल सहयोग करने के लिए तैयार हैं। वीडियो कोर्स, टेस्ट सीरीज, जो कुछ भी हमसे हो, हो सकेगा वो आपके लिए उपलब्ध कराएंगे हम लोग। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्या पढ़ना है। अभी मैंने अभी चर्चा की थी कि अभी तक तो ये था कि पढ़ना क्या है, अब है कि कैसे पढ़ना है। तो आपको चिंता लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, हम लोग हमारे समय से पहले आप लोगों को वीडियो कोर्स और जो टेस्ट सीरीज है उपलब्ध करा देंगे। नेक्स्ट जो हमारा एक सवाल आता है कि कैसे पढ़ना है, तो आपको करनी है स्मार्ट स्टडी। क्या करनी है? स्मार्ट स्टडी। तो ये क्या होती है, स्मार्ट स्टडी क्या होती है? देखिए एक उदाहरण लेते हैं हम लोग। आपको किसी डाइटिशियन ने सलाह दी कि आपको रोजाना 50 ग्राम प्रोटीन खाना है, आपको 50 ग्राम प्रोटीन किसी न किसी माध्यम से आपके शरीर में पहुंचाना है। तो डाइटिशियन की सलाह मानकर व्यक्ति गया कि भाई किन किन चीज़ों में प्रोटीन होता है, उसको पता चला सोयाबीन में भी बहुत सारा प्रोटीन है, दूध में भी बहुत सारा प्रोटीन है, अलग अलग चीज़ों में बहुत सारा प्रोटीन है, ठीक है। तो उसने एक वस्तु का चयन किया दूध का। तो उसने ये देखा कि एक लीटर दूध में मान लीजिए कि पाँच ग्राम प्रोटीन है, तो अब उसको रोज़ पचास ग्राम अगर प्रोटीन खाना है तो या अपने शरीर को देना है, तो वो क्या करेगा, दस लीटर दूध पिएगा? नहीं पिएगा ना। वो क्या करेगा, वो खरीद के लाएगा 500 ग्राम पनीर, क्योंकि 500 ग्राम पनीर में 50 ग्राम प्रोटीन उपलब्ध है, तो उसको 10 लीटर दूध पीने की आवश्यकता नहीं है। वो 50 ग्राम 500 ग्राम पनीर खाकर भी 50 ग्राम प्रोटीन अपने शरीर को दे सकता है। तो बस यही स्मार्ट स्टडी होती है। इस उदाहरण से ले कि हमें बहुत ज़्यादा बहुत सारी किताबें और बहुत सारे मटेरियल इकट्ठा करके रखने और पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। हम टू द पॉइंट चलें, पॉइंट टू पॉइंट चलें, क्या महत्वपूर्ण है, क्या कम महत्वपूर्ण है, कैसे हमें पढ़ना है, टेस्ट सीरीज में हमारी किस प्रकार से ज़्यादा से ज़्यादा हम स्कोर कर पाएँ, किस पोर्शन पे ज़्यादा जोर होता है एग्जामिनेशन में, पुराने पेपरों में क्या आता है, क्योंकि इससे पहले तो कभी LAB Assistant का पेपर हुआ नहीं, तो हम ये एक हमारे सामने बड़ी समस्या है कि पुराने पेपर तो है नहीं। खैर उसकी भी कोई दिक्कत नहीं, हम लोग का समाधान आपके सामने प्रस्तुत कर देंगे। तो हम लोग ये देखें कि स्मार्ट स्टडी क्या होती है, कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिकों को कवर करना, कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिकों से अपने लायक जो मटेरियल हम उपलब्ध कर सकते हैं वो उपलब्ध करवाना करना। नेक्स्ट देखते हैं वीडियो कोर्स। बिल्कुल आप लोगों को वीडियो कोर्स उपलब्ध करा दिया जाएगा, समय से पहले आपको उपलब्ध मिल जाएगा। हम हमारे ऐप पर जल्द ही इसके बारे में लॉन्च कर रहे हैं। नेक्स्ट है टेस्ट सीरीज। बिल्कुल हम टेस्ट सीरीज भी लेके आएंगे, क्योंकि ये एक बहुत बहुत महत्वपूर्ण अभी जो ट्रेंड चल रहा है एग्जामिनेशन का, उसका एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा हो गया टेस्ट सीरीज। क्यों हो गया है? क्योंकि आप किसी एक स्थान पर कोविड के बाद किसी एक स्थान पर अपना अध्ययन कर रहे हैं। आप देखेंगे कि LAB Assistant भूगोल का ऑफलाइन बैचेस पूरे राजस्थान में शायद कहीं पर भी नहीं चल रहे हैं।
ऑनलाइन कोर्सेज उपलब्ध हैं, तो आप किसी न किसी जगह पर, एक घर पर या जहाँ कहीं भी आप स्टडी करते हैं वहाँ पढ़ रहे हैं, तो आप किसी और विद्यार्थी से अपना अंकन कैसे करें, अपना अपनी तुलना कैसे करें, तो उसका एक बहुत अच्छा माध्यम है टेस्ट सीरीज। तो टेस्ट सीरीज हमें क्या बताता है, एक एक तो ये फ़ायदा है कि ऐसा कौन सा टॉपिक है जिसमें हम कमज़ोर हैं, तो उसके बारे में हम जानकर उसके उसको बहुत अच्छा कर सकते हैं। दूसरा ये कि हम जिस एग्ज़ाम को देने वाले हैं उस एग्ज़ाम को दूसरे विद्यार्थी दे रहे हैं, राजस्थान के कोने कोने से दे रहे हैं। और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ का यही फ़ायदा है कि राजस्थान के हर कोने का, मान लीजिए अजमेर में आप पढ़ रहे हैं, अजमेर में कोई ऑफलाइन टेस्ट सीरीज़ दे रहे हैं, तो वहाँ एक समस्या है कि केवल और केवल आपके आसपास के या अजमेर के आसपास के लोग उस टेस्ट सीरीज़ को दे रहे हैं। पर ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ का ये फ़ायदा है कि पूरे राजस्थान के विद्यार्थियों द्वारा दिया रहा है और उसमें आपकी रैंक क्या रह रही है वो बताएगी कि आपकी जो अध्ययन है वो किस स्तर का है, या फिर आपको उस अध्ययन में और क्या ऐड करना है, आपको कैसे उस अध्ययन को और ऊंचा लेके जाना है। फिर अगला जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो है रिवीजन। बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है रिवीजन। केवल हमें कोर्स करना ही नहीं है, उसका रिवीजन भी लगातार करते रहना है। एक मैं विद्यार्थियों को सलाह देना चाहूँगा, मेरा पर्सनल अनुभव है, क्योंकि मैंने भी किसी में जब भर्ती दी थी तब ये अनुभव किया था कि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी होते हैं, मान लीजिए पाँच लाख लोगों ने फॉर्म भरा है किसी भी एग्ज़ाम का, तो उसमें से चार लाख लोगों के पास तो सिलेबस उपलब्ध ही नहीं है या सिलेबस की हार्ड कॉपी नहीं है। देखा ज़रूर है, पढ़ा ज़रूर है, किसी न किसी गाइड के माध्यम से या गाइड में छापा ज़रूर है, देखा ज़रूर है, बट उसको उसकी हार्ड कॉपी नहीं है आपके पास। तो आप ये तय कर लें अभी फॉर्म भरते ही, या आपने फॉर्म भर लिया है तो अच्छी बात है, या आप जब फॉर्म भरने जा रहे हैं या फॉर्म भरते ही आपके पास एक या दो प्रति में हार्ड कॉपी में आपका सिलेबस होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि अध्ययन जब आप करने बैठोगे या अध्ययन जब आप कर रहे हैं तो हमें हर एक टॉपिक के बारे में पता होना चाहिए कि ये मेरे काम का ये मेरे काम का नहीं है। तो आपके पास जब हार्ड कॉपी होती है तो आप देख लेंगे कि अच्छा स्केल का यही पार्ट हमें पढ़ना है, ये नहीं पढ़ना है, इसी को तो स्मार्ट स्टडी कहते हैं। तो हमारे पास ये हार्ड कॉपी में सिलेबस होना बहुत ज़रूरी है। और ये तय मान लें कि हर एक विद्यार्थी अपने पास एक कॉपी ज़रूर रखेगा जो जो विभाग ने जारी की है, जो आयोग ने जारी की उसकी। किसी गाइड की कॉपी नहीं करवानी है आपको, जो जो सिलेबस है उसमें जो आपके काम का पोर्शन है, जो भूगोल वाला पोर्शन है वो काट ले। अगर साइंस के विद्यार्थी देख रहे हैं, साइंस वाला पोर्शन अपने पास प्रिंट लेकर रख लें एक या दो प्रति में। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। अच्छा, अभी कुछ देर पहले जब ये सिलेबस जारी हुआ, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड करने जा रहा था, उससे पहले मैंने देखा कि बहुत सारे चैनल, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि अस्सी दिन पर्याप्त नहीं है।
अस्सी दिन में क्या होगा, छियासठ टॉपिक दे दिए पार्ट बी में, तीस पैंतीस टॉपिक है पार्ट ए में, तो क्या होगा हमारा? सौ टॉपिक हमारे सामने है, तो सवा सौ टॉपिक हमारे सामने है और अस्सी दिन दिए हमें, कैसे होगा? तो मैं उनसे पूछना चाहूँगा या उन विद्यार्थियों से पूछना चाहूँगा जो ये सोच रहे हैं कि सर क्या होगा इतने से दिनों में, तो एक बात बताइए कि क्या किसी और विद्यार्थी को ज़्यादा समय दिया गया है? आपको भी उतना ही समय दिया गया है और किसी और विद्यार्थियों को भी उतना ही समय दिया गया है, तो घबराने की आवश्यकता ही नहीं है आपको, सबको बराबर समय दिया गया है। और कुछ लोग ऐसे हैं, नहीं भर्ती आगे जाएगी, भर्ती को हम आगे ले जाएंगे, एग्जाम नहीं होने देंगे, तो ऐसे नेगेटिव विचार वाले लोगों से या ऐसे नेगेटिव जो फैलाते हैं, नकारात्मकता फैलाते हैं, उनसे दूर रहने की आवश्यकता है आप लोगों को, क्योंकि आपको भर्ती में अगर सिलेक्शन चाहिए तो सकारात्मक रहना अत्यंत आवश्यक है। इसलिए नकारात्मक विचारों, नकारात्मक लोगों, नकारात्मक माहौल से आपको दूर रहने की आवश्यकता है। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग। टाइम मैनेजमेंट अत्यंत महत्वपूर्ण है क्योंकि समय कम है। अभी हमने कहा कि केवल हमारे पास उनतीस जून को पेपर है और अस्सी दिन बचे हैं। कितने बचे हैं? अस्सी दिन। तो अस्सी दिन में इस पूरे सिलेबस को आपको पढ़ना है, उस सिलेबस को आपको अच्छे से तैयार करना है, उसके बाद आपको टेस्ट सीरीज भी देनी होगी, उसके अलावा आप लोगों को रिवीजन भी करना है, तो टाइम मैनेजमेंट बहुत महत्वपूर्ण है। तो आप लोगों को जितने भी आपके अनावश्यक कार्य हैं, देखिए एक बात कहना चाहूँगा कि जीवन में केवल दो ही कार्य जो है वो आपके बिना नहीं हो सकते, बाकी सब कुछ हो सकता है। एक तो आपकी स्वयं की शादी और दूसरा आपके घर में किसी परिवारजन परिवारजन जब आपसे दूर चला जाता है उस समय आपको घर पे या उनके पास रहना बहुत आवश्यक होता है। तो ये दो ही काम है, उस समय आपको रहना आवश्यक है, बाकी ऐसा कोई काम नहीं है। मामा की शादी है, मेरे दोस्त की शादी है, वहाँ जाना है, ये सारे कार्य आप कम से कम इन अस्सी नब्बे दिनों के लिए टाल दें। इन अस्सी दिनों के लिए आप टाल देंगे, दोस्त कहीं नहीं जाते हैं, रिश्तेदार कहीं नहीं जाते, सब वहीं के वहीं रहते हैं। आप जब सेलेक्ट हो जाओगे तो उनको दुगनी खुशी होगी कि आप उनसे नहीं मिल पाए, उनकी शादी अटेंड नहीं कर पाए, उनके जो कार्य थे वो आप नहीं कर पाए। तो ये मान के चले कि टाइम मैनेजमेंट अत्यंत महत्वपूर्ण है। टाइम मैनेजमेंट के साथ जो अनावश्यक कार्य उनको हटा दें और उसमें आप अध्ययन को जोड़ दें, तो आपके पास बहुत पर्याप्त समय है इस वैकेंसी को क्रैक करने के लिए। नेक्स्ट देखते हैं सवालों का स्तर क्या रहेगा। ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, हालांकि इस पर कोई चर्चा नहीं कर रहा है या की नहीं है लोगों ने कि सर ट्वेल्थ बेस एग्जाम है, ट्वेल्थ रहेगा, सिलेबस भी उन्होंने इलेवन ट्वेल्थ का दिया है। तो यह कहाँ लिखा है कि कक्षा ग्यारह और बारह की पुस्तकों में से ही पूछा जाएगा? कई विद्यार्थी ऐसे भी हैं या कई लोग ऐसे भी हैं जो कह रहे हैं कि नहीं, केवल कक्षा और बारह की बारह की जो पुस्तकें हैं उसका अध्ययन कर लो, आपका सिलेक्शन हो जाएगा।
तो हो सकता हो जाए, बट ये तय नहीं है कि जो प्रश्नों का स्तर है वो कक्षा बारह तक ही रहेगा, क्योंकि पिछले साइंस के अगर पेपर आप उठा के देखें इसी वैकेंसी के, तो सिलेबस तो कक्षा बारह का दिया गया है, कक्षा ग्यारह का दिया गया है, परंतु सवालों का जो स्तर है वो कक्षा बारह ग्यारह का नहीं दिया गया है। नीट पीजी स्तर के जो विद्यार्थी हैं उन लोगों को भी समस्याएं सामना करना पड़ा समस्याओं का, उन प्रश्नों का जवाब देते हुए। तो आप ये फिक्स नहीं कर सकते या तय नहीं कर सकते कि ये कक्षा बारह के स्तर के ही सवाल होंगे। निश्चित रूप से उससे ऊपर स्नातक स्तर के, स्नातक जो हम पीजी की बात करते हैं वहाँ तक के सवालों का स्तर भी इसमें पूछा जाएगा, क्योंकि सिलेबस विस्तृत विस्तृत है और इन्होंने टू द पॉइंट एक एक टॉपिक दे दिया है। तो आप ये मान के चले कि ये जो हम कह रहे हैं कि कक्षा बारह तक का सिलेबस रहेगा, ये कक्षा बारह तक की स्तर रहेगा, ये तय नहीं है, स्तर निश्चित रूप से बढ़ेगा। और इसी के लिए आपको किसी न किसी अच्छे अध्ययन की आवश्यकता है, अच्छे मैटर की आवश्यकता है। तो विद्यार्थियों, हम लोगों ने ये देखा कि ये जो हमारा भूगोल का जो सिलेबस है, पार्ट ए में, पार्ट बी में हमें क्या मिलने वाला है और विज्ञान से हम किस प्रकार से एडवांटेज में हैं या किसी और विषय से किस प्रकार से एडवांटेज में है, क्योंकि हमें जो तीन सौ प्रश्न हैं, सॉरी जो हमें तीन सौ अंक है उसके जो डेढ़ सौ प्रश्न है, डेढ़ सौ में से एक सौ पच्चीस प्रश्न तो केवल भूगोल के ही पूछे जा रहे हैं। तो हम ये बिल्कुल आप मान लीजिए कि आप अगर अच्छा अध्ययन करते हैं, अच्छे लोगों से जुड़ते हैं, तो ये तय है कि आप इस भर्ती को, इस परीक्षा को आसानी से क्रैक कर सकते हैं बिना किसी समस्या के। और इस और आगे अगर कोई समस्या आती है उसके लिए हम उपलब्ध हैं, आपके सामने हमेशा उपलब्ध हैं। आप कमेंट में आपके प्रश्न लिख सकते हैं और जल्द से जल्द हम वीडियो कोर्स आपको उपलब्ध करा देंगे हमारे ऐप के माध्यम से। Quality Education ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पर जाकर। और विज्ञान और के जो विद्यार्थी हैं उनका ऑलरेडी हमने कोर्स लॉन्च कर रखा है, बहुत ही शानदार अध्ययन उस पर कराया जा रहा है, बहुत ही अच्छे व्यक्तियों द्वारा अध्ययन किया करवाया जा रहा है, क्वालिफाइड व्यक्तियों द्वारा अध्ययन किया करवाया जा रहा है। तो ये मान के चलिए कि भूगोल का अध्ययन भी हम उसी प्रकार का, उससे भी अच्छी गुणवत्ता का हम लेके आएंगे आपके सामने, और सभी को जो भी इस वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं उनको उसका लाभ आवश्यक रूप से प्राप्त होगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।